स्वागत है दोस्तों आपके अपने उनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म ब्याचू पार्ट शाला पर मैं हूं मुहम्मद कामरान दोस्तों आज की स्वीडियो में हम देखेंगे 2016 के ज्यामिया मिल्ला इस्लामिया बिया अनर्स प्रिटिकल साइंस के जेनरल अवेडिन से कु इंडिविजल to individual relations हो जहाए वो एक society के relations हो तो उसे हम क्या कहते हैं social reality कहते हैं तो वहीपुछ रहा है कि इंडिया की जो social reality है वो कैसी है मरे चार options है religious, homogenous, multicultural or ideological तो इसमें हमारा सही option हो जाएगा दोस्तों Option No. C, Multicultural क्योंकि इंडिया में हम जानते हैं कि हमारा कोई state religion नहीं है, हमारी कोई particular ऐसी ideology नहीं है जिसे हम follow करते हैं, हर किसी के पास यह right है कि वो अपनी किसी भी ideology को follow करें, वो किसी भी culture को follow करें, वो किसी religion को follow करें, तो इस तरीके से हमारे society कैसी हो गई? Multicultural हो गई हमारा next question है कि the cardinal principles of Indian social order is पुछ रहा है कि हिंडुस्तान का जो social order है वो किस तरीके से जो दूस्तों social order जो होता है, वो जह कहता है कि how various components of society are formed यानि हमारे social relations से जो हमारे एक दूसरे के बीच relations बनते हैं, वो society में किस तरीके से मतलब रहते हैं हमारे society के अंदर तो हमारे पस options है कि tolerance and consensus B, diversity and conflicts C, conflict and consensus D, none of these इसमें हमारा सही option काउन सो जाएगा दूस्तों? Option number A that is tolerance and consensus क्युकि हम जानते हैं कि हिंडुस्तान के लोगों के अंदर सायन चिलता भी बहुत है और consensus एक agreement होता है among the people which says that people want to live together तो इस तरीके से हिंडुस्तान के अंदर tolerance and consensus बिलकुल है इसलिए हमारा सही जवाब option number A हो जाएगा अपना next question देखते हैं Groups demanding reservation because of हमारे यहां लूग आरक्षाल की मांग क्यू करते हैं हमारे पास options है Preservation of religious identity B, discrimination C, preservation of caste identity D, preservation of linguistic identity हमारा सही option है option number B discrimination दोस्तों, लोग reservation इसलिए मांगते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि उनके साथ किसी ना किसी वजा से discrimination हुआ है आपकी caste identity की वजा से हो सकता है और आपकी जो linguistic identity है उसकी वजा से हो सकता है और कोई भी इन identities की वज़े से जिसकी वज़े से आपको discriminate किया गया है उसको preserve नहीं करना जाता खासकर तब जब वह social identities जो होती है वह socially construct होती है तो इसलिए हमारा सही option कौन सो जाएगा option number B यानि की discrimination हमारा अगला topic है हमारा अपनला question है कि the United Nations organization was created to यानि की United Nations organization की स्थापना किसलिये की गई थी options हमारे पास है option number A Promote international peace check the spirit of communism to help the developing countries and protect the US interest option number A that is to promote international peace क्युकि United Nations organization एक ऐसा institution है क्युकि World War II के बाद 24 October 1945 को San Francisco में बनाया गया इसका motto क्या था कि हमें social progress को प्रोमोट करना है और human rights को प्रोमोट करना है और जो countries World War II में एक दूसरे के खिलाफ लड रही थी उनके बीच एक cordial और friendly relation को बनाना है बिल्ड करना है तो यह हमारा reason था United Nations organization के बनाने का अच्छे अब आप लोग को मुझे यह अच्छे में बताना है कि आज के वक्त युन्यों का headquarter कहां पर है और दूसरी option number C हमारा जो है कि to help the developing countries इससे एक question बन सकता है कि World Bank इस वर्ड बैंक इस्थापना यह countrys को developing countries को help करने के लिए बनाया गया था किसके बाद? Britain's Wood Conference के बाद यह बात अब लोग याद रखेगा अगला question हमारा Who is considered to be the architect of Indian Constitution यानि भारती समीधान का main architect कि किसे माना जाता है हमारे पास options है जवारलाल नहरू, महात्मा गानी, राजेंदर प्रसाद या बीयार अंबेटकर इसका सही option हमारा जागा दोस्तों डॉक्टर बीयार अंबेटकर यह हमारे rafting committee के chairman भी थे जवारलाल नहरू हम सब जानते हैं हमारे पहले PM राजेंदर प्रसाद हमारे पहले राक्षपती और महात्मा गानी न दोस्तों अपने आपको Constitutant Assembly से दूर रखा था हालाकि इनके जो principles हैं वो Constitutant Assembly में discuss किये गए और उनके ऊपर हमारे बहुत से जो provisions के विधान में हैं वो लाए गए चलता है अपने अगले question के तरफ consider the following statement हमारी पहले statement है right to freedom right to education right to employment and right to food पूछ रहा है कि इन सब में से human rights कौन कौन से हैं तो हमारा सही जवाब हो जाएगा कि option number D यानि कि ये तीनो जो हमारे options है वो human rights है human rights क्या होते है वो कुछ moral principles होते है which every individual of the planet is entitled of without any form of discrimination जैसे की हमारे पास अगर education का right नहीं है तो वो हमारे moral principles को छीनता है अगर हमारे पास employment opportunities नहीं है तो वो human rights का violation अगर हमारे पास food opportunities नहीं है तो human rights का violation है इस तरीके से हमारा option D बिलकुल सही हो जाएगा हमारा अगला option है कि in India a minority is identified on the basis of यानि कि हिंदुस्तान में minority constitution के according किन-किन basis पर दियाती है हमारा options इसमें हमारा option number B सही हो जाएगा that is either language or caste इसके एलावा किसी भी form की minority हमारे constitution में identify नहीं कियाती है हमारा अगला question दोस्तों है कि which of the following is not an agency of socialization इन में से socialization की एक कौन सी ऐसी एकाई नहीं है मर पस options है family school mass media या hospital इसका suggestion दोस्तों हो जाएगा hospital क्योंकि hospital में हम अपने हाप को socialize कर दो नहीं आते हैं बल्कि अपना medical treatment के लिए याता है लेकिन family हमारी जो basic unit है socialization की क्योंकि हम एक social annual तभी बन पाते हैं जब हमारी family हमको सरके से treat किया होता है दूसरी school family के बाद दूसरा institution हमारा school है और तीसरा mass media के तुरू भी हम अपने आपको socialize करते हैं इसलिए यह तीनों options यहां पर नहीं सही होंगे hospital हमारा option सही हो जाएगा next question हमारा है कि जामिया मिल्या इसलामिया was established two हमारे पास options है protect the interest of Muslims b protest against the British system of education c promote Muslim education d all of the above हमारा सही अफ्रीस में हो जाएगा दोस्तों protest against the British system of education क्योंकि जामिया मिल्या इसलामिया की इस्थापना जो British system of education था उसकी खलाफत करने के लिए ही कही गई थी जो की अलीगड़ मुस्लुम university से separate करकर एक नई university की नेव रखे गई जो हम जामिया मिल्या इसलामिया जी से आज जानते हैं इसकी स्थापना 1920 में की गई इसके founding fathers लेसे की Dr. Zakir Hussain, Hakim Ajmil Khan, Mahatma Gandhi यह लोग थे इसके पहले VC मौलाना मुहमद अली जोहर थे चलते हैं अगले question की तरफ that is inclusive growth as initiated in the 11-5th year plan does not include one of the following हमार पास चार options है हमारा सही option इसमें हो जाएगा दोस्तों option number D that is reduction in the gender inequality तो जो 11-5th year plan था हो उसमें यह provision नहीं था की reduction of gender inequality यह provision नहीं था इसली हमारा सही option option number D हो जाएगा हमारा next question है The aim of basic education as per the dream of Gandhi ji is to 1. Create a classless society B. Create a sarwode society 3. Create a society representing all religion 4. Create a society where a rich and poor can live together हमारा सही इसमें option काउंस हो जाएगा दोस्तों option number B क्योंकि Gandhi ji के हिसाब से हमारे basic education का जो reason था वो यही था कि हम एक sarwode society बनाएगा एक society ऐसी बनाए जो हर धर्म को समान मानती हो हर धर्म की इजद करती हो और तीसरी चीज़ की ऐसी समाज जहां पर गरीब और अमीर के बीच में कोई अंतर ना हो यह basic education का हमारे जो Gandhi ji के द्वारा dream किया गया था हमारा अगला question है कि अच्छा दोस्तों इससे पहले यह बता दू मैं कि हमारा 89th question जो है कि जामया मिल्या वह established क्यों किया गया था यह सवाल हर साल पूछता है इसको अप लोग रटले तो ही बेतर होगा चलते हैं अपने 92nd question के तरफ इस वालमिकी अमेटकर आवास योजिना इस मेंट फॉर A fighting caste system, removal of manual scavenging, reduction in poverty and increase in employment D promoting अमेटकर philosophy इसका सही जवाब हो जाएगा हमारा दोस्तों Option number C that is reduction in poverty and increase in employment क्योंकि इसका मोटो यह था कि जो slum area कि लोग है उनको हम finance करें अपने घर बनवाने के लिए जिससे क्या होगा कि employment भी बढ़ेगा और उन्हें employment opportunities भी दें जिससे क्या होगा उनकी power team है reduction होगा तो मारा सही जवाब option number C हो जाएगा अगला question हमारा है कि मन की बात is meant for हमारा options है Promotion of financial ideology B making election propaganda C connecting with the masses D criticizing the opposition दोस्तों देखियों सही है psychological question है कि अगर तो आसा जादा anti-government होगे तो आप गलत भी कर सकते हैं इसको वारना इसका सवाल जो है जो इसका option हो जाएगा C that is connecting with the masses मन की बात जो हमारे प्रदानमंत्रे मोधी करते हैं उसका main reason यही होता है कि वो masses के साथ जादे से जादा connect कर सके इसलिए हमारा second option third option सही हो जाएगा किसी ideology को प्रपोर्ट करना या election propaganda करना या opposition को criticize करना इसका main motto नहीं है इसका main motto masses के साथ जूड़ना है अपने अगले question के तरफ चलते हैं कि निर्भया fund was incorporated for निर्भया fund की इस थपने किस लेकी गई थे हमारा पास options है हर कोई जानता है कि meeting the legal expense of rape victim protecting the dignity याउबंगी झाल घ्क माझ पमें इंउ खुई इस थो क्रातो ऩ sup झाल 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 झाल